जुकाम यूं तो बहुत मामूली लगता है, पर ये बहुत ही परेशानी देता है। आजकल इस रोग से अधिकतर लोग प्रभावित हैं। ये रोग किसी भी मौसम में हो सकता है, बस सर्दियों में जुकाम होने की संभावना अधिक होती है। नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में आप सबका स्वागत है। आज हम जानेंगे पुराना नजला और जुकाम का देसी इलाज। आयुर्वेदिक दवा के साथ ही नजला का घरेलू इलाज भी काफी फायदेमंद साबित होता है, जिसमें घर पर ही काढ़ा बनाकर पीने से रोगी को राहत मिलती है। काढ़ा कई प्रकार के हैं, जैसे अदरक और गुड़ का काढ़ा, अजवाइन व गुड़ का काढ़ा, दालचीनी का काढ़ा। इसके अलावा शहद और अदरक का रस एक एक चम्मच मिलाकर सुबह शाम पीने से नजले में फायदा आता है। हल्दी और दूध गर्म कर उसमें गुड़ मिलाकर पीने से जुकाम, कफ व शरीर में होने वाले दर्द से राहत मिलती है। सुबह शाम अजवाइन की फंकी लेने से भी आराम मिलता है। देसी गाय के शुद्ध देसी घी से भी नजला में काफी आराम मिलता है। ऐसे में रोगी को उस गाय का घी लेना है जिसकी पीठ पर हम्प होता है। यह घी आपको लगातार तीन महीने डालना है। यह दस से ज्यादा साल पुराने नजले को भी खत्म कर देता है। गर्म पानी में चुटकी भर नमक मिलाकर गरारे करने से खांसी जुकाम के दौरान काफी राहत मिलती है। इससे गले को राहत मिलती है और खांसी से भी आराम मिलता है। यह भी काफी पुराना नुस्खा है। ऐसी और जानकारी के लिए हमसे जुड़ें।